I think the era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over. Actions have consequences.
उन्होंने कहा जी कि Pakistan के साथ जो हमारा अनइंटरप्टेड डायलॉग जो है वो ख़त्म हो गया।
Pakistan पर विदेश मंत्री S Jaishankar का बहुत बड़ा बयान आ गया है। Pakistan के साथ बातचीत का समय खत्म हो चुका है। Pakistan के हर एक्शन का जवाब हम देंगे।
मैं सख्त परेशान हूँ।
इकोनॉमी बैंक है, पैसे हम सबसे मांग रहे हैं, ये क्या टाइमिंग है कि हम जाके कहें कि भाई हिंदुस्तान के साथ भी लड़ाई मोल लो।
वो कहते हैं जी एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, अगर मींस के Pakistan अगर कुछ कराएगा तो हम उसका जवाब देंगे।
आपने चाइना की न्यूज़पेपर या उसके आपने media पे सुनी है खबरें कि वो क्या कह रहे हैं कि दुनिया में अगर चाइना को कोई टक्कर दे सकता है डिफेंस सिस्टम में तो वो हिंदुस्तान।
डिफेंस में।
अब इंडिया को क्या एडवांटेज है? इंडिया को एडवांटेज ये है कि इंडिया का यहाँ पे मुकाबला करने वाले कोई नहीं है। Pakistan कैपेसिटी नहीं है, चाइना बायलैटरल एंगेजमेंट है ना, उसने एससीओ को एक्सपैंड किया है।
जो एक नए या मिनी बजट की बात हो रही है, इन केस कोई अगर नहीं मिलता जल्दी हमें प्रोग्राम।
जिसके बाद उन्होंने Pakistan को एक हतमी नोटिस दिया है, अठारह अरब डॉलर वापस करे।
आज इंडिया कहता है दीवार लाती, मैंने बर्लिन दीवार बर्लिन दीवार चुक दी, बर्लिन वॉल बना दी है Pakistan इंडिया बॉर्डर के ऊपर। उसकी तरफ मुझे नहीं पता उधर क्या हो रहा है, मुझे नहीं, मैं नहीं उधर से जाता, मैं नहीं उनको जानता वो कौन है क्या। Pakistan का भी जिक्र किया है। एक बुक बेसिकली स्ट्रेटेजिक कनंड्रम जो है वो एक हुई है इंडिया पब्लिश हुई थी, तो उस पर उन्होंने Pakistan का भी जिक्र किया, वो बड़ा इंटरेस्टिंग जिक्र किया। उन्होंने कहा जी कि Pakistan के साथ जो हमारा अनइंटरप्टेड डायलॉग जो है कि हमने करना ही करना है, डायलॉग इंटरप्ट अनइंटरप्टेड करें होना, वो ख़त्म हो गया। ठीक है जी, मैं सख्त परेशान हूँ Pakistan के फॉरेन ऑफिस की तरफ से। देखिए जो बाबू होते हैं ना, आई मीट एम्बेसडर से हम मिलते रहते हैं, डिप्लोमेट से मिलते रहते हैं, ये कुछ नहीं बोलते, ये वही बोलते हैं जो इनको हुकूमत कहती है। इन इनकी अपनी कोई ज़ुबान नहीं होती। हुकूमत इनको जितना कॉन्फिडेंस, देखिए डॉक्टर जयशंकर जिस टोन एंड टैनर में बात करता है ना, ये मोदी साहब और बीजेपी और इंडिया का कॉन्फिडेंस दिया हुआ कॉन्फिडेंस है। अगर मोदी साहब बीजेपी और इंडिया ये कॉन्फिडेंस ना दे डॉक्टर जयशंकर को, डॉक्टर जयशंकर इस तरह बात करे कि आपको लगे गल ही नहीं करता। It's so simple.
सो हमारा Foreign Minister साहब जो हैं, जिनका ज़्यादा ध्यान ये है कि वज़ीर आज़म हाउस में क्या हो रहा है, मेरा ध्यान ਉੱਥੇ ਛਾਈ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਕਰੋ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ, उनको इन चीज़ों से गर्ज है कि इंडिया क्या कह रहा है। आप देखें, एक तो अटेंशन डाइवर्ट भी करनी होती है। आपने बहुत सारी, आप you need to speak. After Prime Minister the most important person is the Foreign Minister. बोलो, टका के बोलो। अगर आप बोल नहीं रहे तो ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? रोज डॉक्टर जयशंकर की इंटरेक्शन होती है, रोज रोज, ठीक है, रोज इंटरेक्शन होती है, ये नहीं कि इंटरेक्शन नहीं होती। वो कहते हैं जी Pakistan के साथ इरा ऑफ अनइंटरप्टेड डायलॉग खत्म हो गया, एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, अगर मींस के Pakistan अगर कुछ कराएगा तो हम उसका जवाब देंगे। जाहिर बात है, अगर कश्मीर में कुछ होगा, वो कह रहे हैं हम जवाब देंगे, तो ज़ाहिर गल है Pakistan ने भी ਅੱਗੋਂ ये तो नहीं कहना थैंक यू आपने हमें जवाब दे दिया। कश्मीरियों ने अगर कुछ किया और Pakistan ये थोड़ी कहेगा कि हाँ जी हमने थैंक यू आपने हमें छः गोले मारे हैं, very thank you very much, we appreciate, आपकी एयरफोर्स बहुत अच्छी है। ज़ाहिर बात है इंडिया छः इंडिया छः मारेगा, Pakistan अठारह मारेगा, सिंपल। इसमें कोई वो ढकी छुपी बात भी नहीं है और होना भी ऐसे ही चाहिए। That's how nations need to respond. ठीक है जी, इंडिया कहता है जी अब हम पैसिव नहीं, अब हम एक्टिव हैं। इवेंट्स जो है वो जिसे कहते हैं ना पॉजिटिव या नेगेटिव, जो भी डायरेक्शन होगी उनकी होगी, ठीक है, जैसे भी डायरेक्शन होगी हम उस पर रिस्पॉन्ड करेंगे। कॉन्फिडेंस, ये कॉन्फिडेंस है उसका होना चाहिए। They need to work for their country, अपनी गवर्नमेंट में बात करनी चाहिए। डॉक्टर जयशंकर तो ਬੜੀ ਗੱਲ कर रहे हैं, लेकिन इसहाक डार साहब जो है ना, मैंने बताया ना, उनको ज़्यादातर ध्यान प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ होता है। शायद वो ये महसूस कर रहे होते हैं कि आई विश कि अगर यही वज़ीर आज़म बनना था तो फिर मैं ही बन जाता, या फिर ये है कि उनको वज़ीर खारजा बना दिया गया बिकॉज वज़ीर खारजा is the most active important position after Prime Minister. Other than that he may not have those credentials. A foreign minister should be eloquent in English, must have an experience of foreign policy. He should have been a diplomat, full support of the government होनी चाहिए, एक टेक्नोक्रेट होना चाहिए, खिंच के रख दो, कहानी सुनानी आनी चाहिए, and he must be a strong advocate of the country. ठीक है, फॉरेन ऑफिस वाले हमारे दोस्त बताते हैं, कभी कभी उनसे पूछते हैं, मैं सुनाए Foreign Minister कैसे हैं, वो कहते हैं Foreign Minister साहब ज़्यादा ध्यान इकॉनमी ਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ He speaks more about economy, ज़्यादातर इकॉनमी ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। बहरहाल चले, बिकॉज वो रहे हैं, वो रहे हैं, तो बिजनेस बुजनेस ही करते रहे हैं वो आज तक, तो उन्होंने कहा चलो ठीक है मैं इकॉनमी ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਣਾ। ये है सिचुएशन। आज इंडिया कहता है कि मैं।
ਦੀਵਾਰ ਲਾਤੀ, मैंने बर्लिन दीवार बर्लिन दीवार ਚੁੱਕਤੀ, बर्लिन वॉल बना दी है Pakistan इंडिया बॉर्डर के ऊपर। उसकी तरफ मुझे नहीं पता उधर क्या हो रहा है, मुझे नहीं, मैं नहीं उधर से जाता, मैं नहीं उनको जानता वो कौन है, क्या कर रहे हैं और वो क्या करना चाहते हैं, ठीक है। बहरहाल अब सिस्टमिक कंपल्शंस और तरह की हैं, वो नहीं है कंपल्शन। अब चाइना इस बड़ा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, ठीक है जी, उसने अपने इंडियन ओशन में एक्सेस बढ़ा दी, इंडियन ओशन के अंदर जितने भी ममालिक थे उन तक पहुंच गया, और अपनी नेवल कैपेबिलिटी चाइना ने बड़ी बड़ी बना दी। यही वजह कि इंडिया को अब न्यूक्लियर ट्राइड श्राइड और इस पर भी फोकस करना पड़ रहा है। बहरहाल ये जो इंडिया चाइना मैरीटाइम एक्सरसाइजेज कर रहा है, जिबूती में अपनी बेस बना ली, श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट थी, साइंटिफिक शिप जो है वो इंडियन ओशन के अंदर आ रही हैं, इंडियन ओशन बेड में घूम रही हैं, ठीक है जी। तो वो जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर इंडिया क्रिएट करना चाहता है या उनके दिमाग में है उसको, और जो इसकी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन इंडिया चाहता है उसको वो इंडियन ओशन रीजन में काउंटर करना चाहता है। सो हम्बनटोटा पोर्ट हो।
विदेश मंत्री S Jaishankar ने शुक्रवार को पड़ोसी देश Pakistan के साथ भारत के संबंधों के बारे में खुलकर बात की। राजदूत राजीव सिकरी की नई किताब strategic conundrums reshaping India's foreign policy के विमोचन पर बोलते हुए S Jaishankar ने कहा कि Pakistan के साथ बातचीत का दौर खत्म हो चुका है। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि Pakistan के साथ निर्बाध बातचीत का युग खत्म हो चुका है। हर काम का परिणाम होता है। जहां तक जम्मू कश्मीर का सवाल है, मुझे लगता है कि आर्टिकल 370 खत्म हो चुका है। इसलिए मुद्दा यह है कि हम Pakistan के साथ किसी तरह के संबंधों पर विचार कर सकते हैं। S Jaishankar ने आगे कहा कि राजीव ने अपनी बुक में सुझाव दिया है कि शायद भारत मौजूदा स्तर के संबंधों को जारी रखने से संतुष्ट है। शायद हाँ, शायद नहीं, और चाहे घटनाएं सकारात्मक या नकारात्मक दिशा में जाए, हम उस पर प्रतिक्रिया करेंगे। विदेश मंत्री S Jaishankar ने कहा कि अफगानिस्तान के साथ लोगों के बीच मजबूत संबंध है। Pakistan पर आरोप है कि वो उन आतंकवादियों को फंडिंग करता है जो घाटी में शांति भंग करने के लिए अवैध रूप से भारतीय सीमा में घुसपैठ करते हैं। भारत जहां कहता है कि कश्मीर भारतीय उपमहाद्वीप का एक अभिन्न अंग है, वहीं Pakistan कुछ और ही दावा करता है।